हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। देखिए, एक नई कुंडली अध्ययन के लिए कमेंट बॉक्स में आई हुई थी। रितिका की कुंडली है ये और 20 वर्षीय युवती हैं ये। इनकी कुंडली का अध्ययन करेंगे, लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने जन्म कुंडली का अध्ययन कराना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ, पैलेस और स्थान जरूर डालिएगा कमेंट बॉक्स में, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी कुंडली का अध्ययन हो चुका है और आप थंबनेल देखकर आपकी वीडियो को देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये makar lagn की कुंडली है। makar lagn के जो स्वामी होते हैं शनि होते हैं, जो कि यहाँ छठे भाव में आकर बैठ गए हैं। तो इस प्रकार से makar lagn के जो व्यक्ति होते हैं धीर होते हैं, गंभीर होते हैं, दूर की सोचने वाले होते हैं और दूसरा शांत रहना पसंद करते हैं, ज़्यादा घुलना मिलना किसी से पसंद नहीं करते हैं और पढ़ने लिखने का काफ़ी शौक होता है उन्हें, पुस्तकों से बहुत प्यार करते हैं और गंभीर रहते हैं हमेशा ही। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मंगल का बैठना तो आप मांगलिक हो चुके हैं। और देखिए मकर राशि में मंगल उच्च के होते हैं, श्रेष्ठ स्थिति यहाँ पर मंगल उच्च के हैं। और दूसरा आपकी चंद्रमा जहाँ बैठते हैं वो आपकी राशि हो जाती है। तो इस प्रकार से आपकी राशि भी वृश्चिक है और वृश्चिक राशि है आपकी, और लगन में ही मंगल का बैठना, तो इस प्रकार आप पर शनि का प्रभाव कम होगा फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए एक तो आपकी राशि जो है वृश्चिक हो गई है, दूसरा मंगल का संबंध लगन से ही बन गया है। तो इस प्रकार से मंगल और शनि में कोई मित्रता नहीं है, क्योंकि मकर राशि के स्वामी शनि होते हैं जो कि आलस दे देते हैं व्यक्ति के व्यक्तित्व में और धीरे धीरे कार्य करने वाले होते हैं। लेकिन यह मंगल का संबंध बन गया है जो आपके राशि के स्वामी भी हैं। तो इस प्रकार से मंगल वाले व्यक्ति जो होते हैं एनर्जेटिक होते हैं, बहुत ऊर्जा होती होती है इनमें, ऊर्जा लेवल जो है इनका हाई हो जाता है। और दूसरा मंगल उच्च के भी हैं यहाँ पर, तो इस प्रकार से यहाँ प्रभाव मंगल का ज़्यादा रहेगा, जबकि makar lagn की कुंडली है, शनि इसके स्वामी बनते हैं, तो मंगल का प्रभाव ज़्यादा देखने को मिलेगा फ्रेंड्स, क्योंकि एक तो आपकी राशि वृश्चिक है और दूसरा लगन में ही मंगल आ गए हैं। तो इस प्रकार से आप मंगल का प्रभाव व्यक्तित्व पर ऐसा रहेगा आपका कि आप में धैर्य की कमी हो जाएगी, चिड़चिड़े और गुस्सा बहुत ज़्यादा आएगा आपको, और बहुत ही साहसी और निडर हो जाती हैं इस प्रकार से लड़कियां। जब भी मंगल का संबंध बनता है, उच्च के मंगल होते हैं, तो लड़कियां किसी से दबने वाली नहीं होती हैं, बहुत ही साहसी हो जाती हैं। वो ऊर्जा का स्तर भी इनका काफ़ी हाई रहता है, कॉन्फिडेंस लेवल इनका कह सकते हैं कि बहुत ही अपने चरम लेवल का होता है। आप देखिए फ्रेंड्स, सूर्य भी यहाँ पर उच्च के हैं और दूसरा देखिए शुक्र जो है, शुक्र भी यहाँ उच्च के हैं और देखिए गुरु भी उच्च के हैं। इस प्रकार चार ग्रह यहाँ उच्च के बैठे हुए हैं। बहुत ही श्रेष्ठ स्थिति अब तक की कुंडलियों में सबसे श्रेष्ठ स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। चार ग्रह यहाँ उच्च के हैं, मंगल उच्च के हैं, शुक्र जो है उच्च के हैं, सूर्य मेष राशि में उच्च के माने जाते हैं, गुरु उच्च के हैं।
तो इस प्रकार से चार चार ग्रह यहाँ उच्च के पड़े हैं कुंडली में। बहुत ही अपने आप में श्रेष्ठ कुंडली हो जाती है जब चार ग्रह उच्च के हैं। लेकिन इन सभी ग्रहों का प्रभाव तब देखने को मिलता है फ्रेंड्स जब आपका लगन भी मजबूत होता है। तो लग्नेश जो है यहाँ शत्रु भाव में आ गए हैं। लग्नेश का शत्रु भाव में आना, क्योंकि यहाँ से रोग, रिपु, ऋण और शत्रुओं का विचार किया जाता है। तो इस प्रकार लग्नेश यहाँ छठे भाव में आना, तो यहाँ पर माइनस पॉइंट हो गया है कुंडली में। वैसे तो मिथुन राशि में है शनि, बुध इनके मित्र होते हैं, लेकिन फिर भी लग्नेश त्रिक भाव में आके बैठता है तो थोड़ा से कमज़ोर माना जाता है, क्योंकि जो आपका व्यक्तित्व है तो लगन ही सब कुछ प्राप्त करने वाला होता है और लगन की स्थिति यहाँ थोड़ी माइनस पॉइंट में आ गई है, क्योंकि त्रिक भाव माना जाता है कुंडलियों का ये। तो त्रिक भाव में जब भी लग्नेश आकर बैठ बैठता है तो थोड़ी कमज़ोर पक्ष हो जाता है फ्रेंड्स। अब देखिए सूर्य बुध की युति, यहाँ पर सुखों का विचार किया जाता है, माँ का घर माना जाता है। तो यहाँ पर सूर्य बुध का बैठना, बुध आदित्य योग, तो इस प्रकार से घर में हर, हर प्रकार की सुख सुविधा व्यक्ति को दे देते हैं। जब भी इस प्रकार बुध आदित्य योग यहाँ पर बनता है तो हर प्रकार का सुख व्यक्ति को ये योग दे देती है। देख, लेकिन फ्रेंड्स देखिए अब सूर्य जो है यहाँ अष्टम भाव के स्वामी होकर फोर्थ घर में आकर बैठे हैं, तो इस प्रकार से अष्टम भाव से भी गुप्त परेशानियों को ही देखा जाता है। तो यहाँ पर भी और ये सुखों का विचार यहाँ से किया जाता है। तो इस प्रकार से अष्टमेश जब भी सुखों के घर में आकर बैठता है तो थोड़ा सा यहाँ पर भी ये माइनस पॉइंट कर देता है, क्योंकि यहाँ से सभी प्रकार के सुख दे के जाते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ भी त्रिक भाव का स्वामी आकर बैठा है तो घर में कलहपूर्ण स्थिति बना देगा सूर्य यहाँ पर, और माँ की सेहत भी खराब हो जाएगी और माँ की हड्डियों में दर्द की शिकायत यहाँ पर सूर्य दे देंगे। हार्ट अटैक, बीपी हाई, इस प्रकार के रोग यहाँ पर माँ को देने की संभावना यहाँ पर सूर्य बढ़ा देंगे। और हो सकता है कि आप भी क्रोधी हैं, क्योंकि मंगल लगन में ही बैठ गए हैं और मांगलिक हैं आप, तो इस प्रकार सूर्य भी आपके माँ के घर में बैठा हुआ तो आपकी वजह से भी हो सकता है घर का वातावरण जो है खराब रहने की संभावना यहाँ पर हो सकती है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स शिक्षा का विचार कर लेते हैं। देखिए यहाँ तुला राशि बनी हुई है, नहीं सॉरी वृषभ राशि बनी हुई है, नंबर दो लिखा हुआ तो वृषभ राशि का स्वामी शुक्र बनते हैं जो कि पराक्रम में बैठे हुए हैं। तो इस प्रकार शिक्षा में मन लगाते हैं बच्चे, अच्छी तरह से पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ राहु का संबंध देखिए, पंचम भाव में राहु का बैठना तो मति भ्रम की स्थिति पैदा कर देते हैं। देखिए ऊपर से चंद्र राहु का दृष्टि समस्या चंडाल योग यहाँ पर बना हुआ है। राहु चंद्रमा पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं सातवीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इस प्रकार चंद्र राहु का चंडाल योग यहाँ पर बन जाता है। तो इस प्रकार से मति भ्रम की स्थिति पैदा कर देता है राहु शिक्षा के लिए। वो व्यक्ति को भ्रमित करता है कि व्यक्ति को फैसले लेने में काफ़ी परेशानी होती है कि आपको क्या चुनना है, को किस बेस की स्टडी करनी है, कहाँ पर क्या डिसीज़न लेना चाहिए, कौन सी लाइन आपको चूज़ करनी चाहिए, इस प्रकार के यहाँ से भ्रामक स्थिति जो है राहु कर देते हैं कि आपको डिसीज़न लेने में स्टडी के लिए थोड़ा यहाँ परेशानी की स्थिति राहु जो है ला देंगे फ्रेंड्स। लेकिन ज़्यादा नुकसान यहाँ पर नहीं कर पाएँगे राहु, क्योंकि देखिए गुरु जो है शिक्षा का कारक ग्रह तो गुरु माना जाता है, तो उच्च राशि में बैठे हुए हैं तो ज़्यादा परेशानी नहीं दे पाएँगे। लेकिन हाँ थोड़ी राहु परेशानी तो ज़रूर देंगे, क्योंकि चंद्रमा पर दृष्टि है तो मन का कारक चंद्रमा होता है, तो कहीं ना कहीं मति भ्रम की स्थिति, चंद्रमा मानसिक परेशानी और मन भटकाने का काम यहाँ ज़रूर राहु चंद्रमा करेंगे, राहु की दृष्टि से चंद्रमा करेंगे। तो इस प्रकार से थोड़ा सा शिक्षा में बाधा उत्पन्न होने की स्थिति यहाँ पर बनी हुई है, लेकिन शिक्षा फिर भी अच्छी हो जाएगी, गुरु क्योंकि उच्च के हैं तो लास्ट में परिणाम अच्छा ही रहेगा फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपके कर्म का विचार किया जाता है कि कर्म कैसे करेंगे आप, किस लेवल के करेंगे। यहाँ पर तुला राशि बनी हुई है तो कर्मेश जो है यहाँ पराक्रम में बैठे हुए हैं, तो आप अपने कर्म जो है बढ़ चढ़ कर करते हैं, तो यहाँ पर पराक्रम कर्मेश का संबंध बनता है, तो आप अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए मेहनत करते हैं, तो इस प्रकार ये स्थिति अच्छी बनी हुई है। अब देखिए दूसरा धन भाव के स्वामी भी जो है शनि बनते हैं, वो भी छठे भाव में आ गए हैं। थोड़ी यहाँ से धनेश जो है छठे भाव में आता है तो परेशानी की स्थिति बन जाती है। तो इस प्रकार से आप कभी भी किसी से ऋण ना लें, क्योंकि आपके धनेश का संबंध ऋण भाव भी देखा जाता है यहाँ से, तो आपको कभी भी किसी से ऋण नहीं लेना चाहिए, नहीं तो आपको लिए परेशानी हो जाएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, दूसरा विवाह के लिए देख लेते हैं। लड़की की कुंडली है, बीस वर्षीय युवती है, तो यहाँ पर गुरु का बैठना, अकेले बैठे हुए हैं तो फ्रेंड्स भावनाश करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ विवाह में मतभेद और परेशानी की स्थिति हो जाएगी। और वैसे भी पहले तो विवाह बहुत लेट करवाएँगे, क्योंकि गुरु यहाँ भावनाश की स्थिति पूरी तरह से लागू होगी फ्रेंड्स। अब देखिए वैभाव के स्वामी भी बनते हैं गुरु, तो इस प्रकार से वैभाव का स्वामी जब भी सप्तम में आके बैठता है तो वैवाहिक जीवन में परेशानी बाधा उत्पन्न करता है। तो इस प्रकार से व्ययेश जब भी सप्तम में बैठता है तो वैवाहिक जीवन में परेशानी बाधा उत्पन्न करता है। और अब देखिए शुक्र भी जो है यहाँ वैसे तो उच्च के हैं मीन राशि में, लेकिन फ्रेंड्स लेकिन बारहवीं राशि में बैठे हुए हैं, क्योंकि पुरुष लड़की के लिए शुक्र ग्रह देखा जाता है, पुरुष का कारक होता है, तो मीन राशि में बैठना तो यहाँ थोड़ा सा ये भी थोड़ा माइनस पॉइंट। और दूसरा प्रेम का विचार यहाँ से पंचम से किया जाता है, यहाँ का राहु राहु का बैठना, तो इस प्रकार वैवाहिक जीवन थोड़ा सा कष्ट में रहने की संभावना यहाँ पर बनी हुई है फ्रेंड्स। और वैवाहिक जीवन विलंब से भी होने की संभावना है। तो इस प्रकार से मेरी सलाह रहेगी युवती को कि अपने कैरियर पे फोकस करे।
पहले से अप, पहले अपना अच्छे से कैरियर सेटल करे, उसके बाद वैवाहिक जीवन जो है थोड़ा सा पच्चीस छब्बीस साल की एज में जाकर व्यक्ति को युवती को करना चाहिए, जिससे ये परेशानियाँ जो मैंने बताई हैं वो थोड़ी कम हो जाएँगी, क्योंकि लेट अगर मैरिज होती हैं तो ग्रह थोड़े से शांत हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये गुड़िया की चंद्र लगन कुंडली भी बनाई है, तो इसमें देखिए चंद्र और राहु का चांडाल योग यहाँ लगन और सप्तम में दृष्टि संबंध से बना हुआ है और दूसरा केंद्र में कोई दूसरा ग्रह भी नहीं है। ये चंद्र लगन कुंडली है फ्रेंड्स। तो चंद्र लगन कुंडली में देखिए शनि अष्टम में आ गए हैं, तो अष्टम में शनि जो है संघर्ष की स्थिति को जो है बहुत ही बढ़ा देते हैं और गुरु ने परि गुरु जो है भाग्य भाव में आ गए हैं चंद्र लगन कुंडली से, तो यहाँ भाग्य भाव में बैठना तो व्यक्ति अपने आप में भाग्यशाली हो जाता है। बहुत सुंदर स्थिति यहाँ पर, लेकिन अकेले हैं गुरु तो भावनाश करते हैं। मैंने सूत्र बताया है, हमेशा ही गुरु के साथ कोई ना कोई ज़रूर ग्रह होना चाहिए। तो इस प्रकार से देखिए, और राहु भी दाम्पत्य जीवन को जो है खराब करते हैं और विवाह जो है विलंब से करवाते हैं, तो यहाँ पर राहु का यहाँ प्रभाव अच्छा नहीं रहेगा वैवाहिक जीवन के लिए। और दूसरा देखिए चंद्रमा की दृष्टि भी पड़ रही है, तो राहु पर भी चंद्र चंद्रमा पर भी राहु की दृष्टि संबंध, तो इस प्रकार से आप, आपका व्यक्तित्व तो भी थोड़ा भ्रमित करने वाला हो जाता है। चंद्र लगन कुंडली की बात कर रही हूँ फ्रेंड्स मैं, तो इससे आपके व्यक्ति का जो मूड होता है वो भी थोड़ा सा मूड स्विंग वाली स्थिति हो जाती है कि निरंतर आपके विचार जो हैं बदलते रहते हैं चंद्र लगन कुंडली के हिसाब से, क्योंकि राहु का संबंध जो है लगन से बना हुआ है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ से आय का विचार किया जाता है तो आय जो है आपके लगन में बैठे हुए हैं वो भी उच्च कर, तो इस प्रकार से यहाँ से धन की स्थिति जो है अच्छी दिखाई दे रही है, क्योंकि व्यक्ति देखिए अब धन प्राप्त करने के लिए खुद ही मेहनत करता है। जब भी आय का संबंध खुद आय भाव आय भाव के स्वामी लगन में बैठ गए हैं तो व्यक्ति खुद ही मेहनत करता है और अपने लिए धन अर्जित करता है। लेकिन यहाँ चंद्र बैठे हुए हैं चंद्रमा और दूसरा केतु भी बैठे हैं, परिवर्तनशील ग्रह माना जाता है, तो आपकी आय जो है उतार चढ़ाव वाली हो सकती है, कभी ज़्यादा कभी कम, क्योंकि चंद्रमा का प्रभाव होता है घटना बढ़ना और केतु का प्रभाव भी जो होता है परिवर्तनशील रहता है, तो आपकी आय जो है कभी कम कभी ज़्यादा वाली स्थिति यहाँ पर रहेगी फ्रेंड्स। तो I hope friends आप लोगों को कुंडली अध्ययन अच्छा लगेगा, और कुंडली अध्ययन अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए और लास्ट में ये शनि की दसवीं दृष्टि भी शुक्र पर पड़ेगी, तो इस प्रकार से बाकी सब स्थिति ठीक है। यहाँ पर सिर्फ वैवाहिक जीवन में ही परेशानी की स्थिति दिखाई दे रही है फ्रेंड्स। Thank you friends.